अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ।
वेदर क्योंकि चेंज हो रहा है और डे बाय डे गर्मी इंतहा की हो रही है, तो जब बाहर निकलो तो पता चल जाता है। अभी देखो कि रमज़ान में हमारे क्या हालात होते हैं, क्योंकि मुझे तो डेली घर से जाना होता है। मैं जिस टाइम मैं घर से निकलती हूँ उस टाइम वैसे भी धूप बहुत ज़्यादा होती है, ऑलमोस्ट अलेवन ओ क्लॉक ट्वेल्व ओ क्लॉक का टाइम होता है, तो धूप बहुत तेज़ होती है उस टाइम। और इस दिन तो जिस दिन की ये वीडियो उस दिन तो ट्रैफिक भी बहुत ज़्यादा था। वैसे तो लाहौर में ट्रैफिक बहुत होता है, बट उस दिन बहुत ज़्यादा था, काफ़ी टाइम ये रास्ता ब्लॉक रहा था। और मैं जाती हूँ कहीं काम, तो वहाँ पे मैं जाती हूँ लोकल स्पीडो में। लाहौर में स्पीडो बस चलती हैं, सबको ही पता है। तो मैंने कहा चलें मैं आपके साथ भी शेयर करती हूँ अपनी रूटीन डे, डेली की, क्योंकि मैं अब यही सोची थी कि अपनी मैं डेली की वीडियोस आपके साथ शेयर किया करूँगी, अपनी डेली की रूटीन आपके साथ शेयर किया करूँगी। कुछ दिन पहले मुझे किसी ने कांटेक्ट किया और उन्होंने मुझे कहा कि आपकी वीडियोस में ज़्यादा कुकिंग की ही वीडियोस होती हैं। तो मैंने कहा आपके डेली रूटीन में हमारे पास काम क्या होता है, स्पेशली गर्ल्स के पास जो घर में रहने वाली ख़वातीन हैं उनके पास भी क्या होता है कि वो खाना बनाती हैं। तो मैं अपनी एक रूटीन शेयर कर रही हूँ, तो ज़ाहिर सी बात जब खाना बनाएंगे खाना खाएंगे तो मैं वही शेयर करूँगी। तो मुझे समझ नहीं आती कि कभी कभी लोग ऐसे सवाल कर देते हैं कि जिनका जवाब समझ भी आ रहा होता है कि इंसान आपको ये जवाब दे और सामने वाले को भी पता होता है कि इसका ये जवाब बनता है, तो फिर भी ऐसे स्टूपिड सवाल क्यों कर लेते हैं। बाहर आते जाते हैं, अब हर टाइम आप कैमरा तो अपना पकड़ के बैठ नहीं सकते हो, मोबाइल निकालो और हर जगह आप रिकॉर्डिंग भी नहीं कर सकते हो। तो मैंने कहा चलें अब ज़ाहिर सी बात है मैं डेली निकल रही हूँ तो मैं आपके साथ फिर वही रूटीन अपनी शेयर करती हूँ। तो उस दिन तो फिर मैंने इतना कोई वीडियो क्लिप नहीं किया क्योंकि बिज़ी हो जाता है फिर बंदा। ये नेक्स्ट डे मॉर्निंग की है, मैंने नाश्ता किया था, तो नाश्ता बनाया। तो नाश्ता तो खैर मैं नहीं बनाती हूँ क्योंकि ब्रेकफास्ट करने से मेरी जान जाती है, बनाने से सॉरी करने से नहीं। तो ब्रेकफास्ट मेरी मम्मा बना देती हैं या घर में मुझे कोई ना कोई, उसके बाद मैं कोई भी काम कर सकती हूँ, पर मुझे ब्रेकफास्ट बैठे हुए मिले तो फिर एक्टिव रहती हूँ मैं सारा दिन। सुबह उठ के अगर ब्रेकफास्ट खुद बना के मुझे करना पड़े तो मैं कभी भी नहीं करती हूँ, मैं भूखी रह लेती हूँ। ये वैसे बैड हैबिट है मेरी, I know, but इस पर मैंने बड़ा वर्क किया है पर नहीं होता। तो उसके बाद नाश्ता किया, नाश्ते के बाद लंच का टाइम हो गया था, तो लंच के लिए सब चीज़ें रेडी करना शुरू हो गए थे। तो ये मैंने पोटैटो कटलेट्स बनाए थे, मुझे पसंद है, मेरी घर में सभी शौक़ से खाते हैं। तो मैंने कहा चलें आपके साथ शेयर करती हूँ। एक्चुअली इस दिन ऑफ था और मेरी कज़न भी आई हुई थी, तो उनको उसको भी मेरे हाथ के ये बहुत पसंद है, तो वो उसने फरमाइश करनी होती है हर बार ही, तो मैंने कहा इस बार वो करे ना तो मैं खुद ही रेडी कर लूँ। इस बार मैंने थोड़ा सा इसमें चेंज किया था, वैसे तो ये वीडियोस में आपको पता चल गया होगा कि मैंने क्या क्या चीज़ें ऐड की हैं। ज़ाहिर सी बात है जो डेली खाना बनाता है उसको समझ आ ही जाती है, तो एक एक चीज़ क्या बतानी। तो इसके अंदर मैंने जब आलू बॉईल किया ना तो मेरा इरादा था कि इसके अंदर मैं शिमला मिर्च भी ऐड करूँ, बट वो थी नहीं उस टाइम, अवेलेबल नहीं थी, तो मैंने बंद गोभी इसके अंदर डाल लिया। आप यकीन करें बहुत अच्छा टेस्ट आया था इससे, क्रिस्पी क्रंची सी बनी थी, अच्छी बनी थी। तो उसके बाद मैंने उसकी बॉल्स बना के इसको फ्रिज में कुछ टाइम के लिए रख दिया था। आप फ़ौरन भी इसको बना सकते हैं, मैंने कुछ टाइम के लिए फ्रिज में रख दिया था और उस टाइम में फ्री टाइम में सैलेड वगैरह रेडी कर लिया था। और ये राइस थे वेजिटेबल्स वाले। तो उसके बाद दम देने से पहले इसके अंदर भी बंद गोभी ऐड की थी, क्योंकि वो अगर आप पहले डाल दो तो वो बिल्कुल ही भी समझ नहीं आ रही होती, उसमें टेस्ट ही नहीं आ रहा होता, वो मिक्स हो जाती है। तो इसीलिए दम से पहले इसमें ये ऐड की थी और साथ साथ सैलेड रेडी हो रहा था। अच्छा, क्योंकि मुझे सैलेड बहुत पसंद है, मैं कहती हूँ मुझे कुछ मिले ना मिले, मुझे सैलेड लाजमी हर चीज़ के साथ होना चाहिए। मेरे से खाना नहीं खाया जाता बिना सैलेड के, तो मुझे पसंद है। अब तो खैर गर्मियाँ आ रही हैं, वो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये मैंने एग मिक्स कर रही थी, उसके अंदर मैंने थोड़ी सी काली मिर्च और थोड़ा सा नमक डाल के इसको मिक्स किया था, क्योंकि जो बॉल्स बना के रखी थी तो उसको फ्राई करना था हमने। तो उसके अंदर आप एग के अंदर थोड़ी सी आप काली मिर्च और नमक ऐड कर लें तो वो टेस्ट इक्वल हो जाता है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो भी बहुत अच्छी लगी होगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को सबके साथ शेयर कीजिएगा और अपनी बहुत सी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। तो लंच टाइम था, लंच किया। लंच के बाद हमने चाय पी, जो कि ज़रूरी है खाने के बाद, खाने से पहले हर टाइम चाय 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 बहुत ज़रूरी है। और ये रात के टाइम स्ट्रॉबेरी खाई थी मैंने और मेरे भाई ने, तो उसने इसके ऊपर हनी डाला था जो कि बहुत ही फजूल लग रहा था। एक्सपेरिमेंट करते हैं बट ऐसे कभी भी नहीं करने चाहिए। फ्रूट्स के ऊपर खैर लोग देखा है मैंने हनी डाल के खाते हैं, बस स्ट्रॉबेरी का टेस्ट अपना ही अच्छा है, हनी डाल के इसका टेस्ट बिल्कुल ही फजूल हो गया था। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।